हे गाइस, देखो आज के डेट में जो आपको देखने को मिला Adani पोर्ट में, मतलब Adani ग्रुप में जो देखने को मिला वो तो मिला ही, लेकिन अब अब तो शाम हो गई है, Market बंद हो गई है, अब हमें उसके बारे में सोचना है जो कल होने वाला है। देखो चिंता चिता समान होती है, तो ऐसा टेंशन मत रखो, अपने माइंड में मत रखो क्या होगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ, अच्छे कंपनी में अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया है, बीच बीच में गिरावट होती रहती है, लेकिन लंबे समय में काफ़ी अच्छा मुनाफा देता है। लेकिन कुछ ऐसे परेशानी होती है जहां आपको लंबे समय में भी आपको तकलीफ देगा। तो दो कंपनी ऐसे हैं जिसमें काफ़ी बड़ी गिरावट होने वाली है। हालांकि Adani पोर्ट तो उसके सामने कुछ भी नहीं है, थोड़ा भी नहीं है, उससे कई गुना ज़्यादा गिरावट होने वाला है। तो मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि सारा माल बेच दो, लेकिन ये ज़रूर बोलूँगा कि सावधानी रखनी चाहिए, एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन आपको रखने की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर। तो ये देखो, ये चार्ट आप देख के थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाओगे। कंफ्यूज इसलिए हो जाओगे क्योंकि Adani पोर्ट में भी सेम इसी तरीके से गिरावट देखने को मिला। बात सही कि नहीं? देखो पहले वो अप में था, फिर गिरावट देखने को मिला, फिर ऐसे था, फिर धड़ाक से सुबह होते गिरावट देखने को मिला। इसी तरीके से Adani पोर्ट में आपको गिरावट देखने को मिली ना। तो क्या आपको क्या लगता है ये Adani पोर्ट है? मैं आपको बताना चाहता हूँ बिल्कुल नहीं, ये Adani पोर्ट नहीं, क्योंकि इसका शेयर का प्राइस केवल सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास है और Adani पोर्ट थोड़ा महंगा है, इससे महंगा है, सही है। तो ये स्टॉक में भी एक बहुत बड़ी ख-, बहुत बड़ी खबर आई है, जिसकी वजह से मैं आपको बोलूँगा थोड़ा सा एक कदम दूर रहे। तो कंपनी का नाम यहाँ पर देख सकते हैं BHEL, सही है, भारत हेवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड आपको बताया जा रहा, जो सुबह सुबह ही काफ़ी बड़ी यहाँ पर गिरावट देखने को मिली। यहाँ पर देखोगे तो लगभग यहाँ पर भी दस परसेंट का गिरावट देखने को मिला, वो भी खुलेआम, सही है। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये स्टॉक में और बड़ी खबर आई है। देखो कहाँ तक ये स्टॉक गिरावट हो सकता है। देखो लोग कंफ्यूज होते हैं कि भाई स्टॉक तो गिरना स्टार्ट कर दिया, क्या करें, लेकिन एक एंड आता है, एंड समझ रहे हो ना कि कहाँ तक गिर सकता है। क्या ये मान सकते हैं कि भाई फिफ्टी रुपीज़ तक जा सकता है, फोर्टी रुपीज़ तक जा सकता है? हाँ, तो हम फिफ्टी रुपीज़ तक जाएगा तो हमारे पास बैरिंग कैपेसिटी है, अपन होल्ड कर सकते हैं। सबकी अपनी अपनी कैपेसिटी होती है भाई, हाँ अपना हम होल्ड कर सकते हैं यहाँ पर। लेकिन अगर मान लीजिए ज़्यादा गिरावट हो रहा है तो नहीं यार मैं होल्ड नहीं कर सकता, ऐसा लोगों को लगता है। लंबे समय की चार्ट देखें यहाँ पर, तो लंबे समय में देखेंगे तो स्टॉक काफ़ी देखो कई बार गिरावट हुआ है, थोड़ा देखो ऊपर जाता है फिर गिरावट, फिर किसी तरीके से ऊपर गया फिर गिरावट, फिर ऊपर गया फिर गिरावट होने वाली है। नीचे देखेंगे तो कितना टारगेट दिया गया है यहाँ पर देख सकते हैं। सात घंटे पहले आपको बताया गया BHEL का एटीन परसेंट आफ्टर, यहाँ पर देख सकते हैं जो क्वार्टर फोर का जो रिजल्ट है, जिसकी वजह से यहाँ पर देख सकते हैं up to fifty four percent further fall, मतलब अभी और पचास परसेंट की गिरावट देखने को मिल सकती है। तो मेरे हिसाब से लगता है कि ये न्यूज़ आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। और एक और स्टॉक है, एक ही नहीं है, एक और है भाई, तो उसके बारे में भी मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। लेकिन ये देखो केवल क्वार्टर रिजल्ट की वजह से यहाँ पर इतनी बड़ी आपको गिरावट देखने को मिल रही है।
अब जब मैं आपको दूसरा खबर दिखाऊंगा ना तो थोड़ा आप शॉक हो जाओगे, शॉक समझते हैं ना। देखो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मेरा एक और न्यू यूट्यूब चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया। वहाँ पर बहुत छोटे-छोटे वीडियो आपको बना के बताए जाते हैं जो कि इन्फॉर्मेशनल होते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप चाहो तो उस चैनल को भी जाके सब्सक्राइब कर सकते हो। हाई क्वालिटी स्टॉक चैनल का नाम है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है ऊपर में भी। अब जो खबर है जो आपको दिल दहलाने वाली है वो नीचे है, देख सो। इजवाल, पहले इजवाल सर की बात करेंगे यहाँ पर, तो इन्होंने तो टारगेट भाई ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का दे दिया, मतलब कंपनी डूब गई, काम खत्म, बेच बाच के निकल जाओ भाई, साफ साफ यही होगा ना। सोचो भाई ट्वेंटी नाइन रुपीज़ तक चला जाएगा, अब क्या हाल होगा, सेवेंटी रुपीज़ का स्टॉक, एटी रुपीज़ का स्टॉक अगर seven, thirty rupees, twenty rupees के आसपास चला जाएगा तो कोटक इंस्टीट्यूशनल ने भी बताया कि भाई देखो थर्टी फोर रुपीज़ तक जा सकता है ये। फिर सी एल एस ए ने भी बता दिया यहाँ पर, सी एल एस ए, फिर देख सकते हैं एंड मोतीलाल ओसवाल, दोनों भाई हैं यहाँ पर, देख सकते हैं दोनों ने यहाँ पर बताया कि भाई देखो ये स्टॉक फोर्टी रुपीज़ तक जा सकता है। भाई सभी ने, सभी ने यहाँ पर फिर यहाँ पर बताया गया फोर्टी एट, मतलब इतना तो तय हो गया है कि स्टॉक में पक्की तरीके से गिरावट होने वाली है, क्योंकि एक दो नहीं लगभग जितने ग्लोबल यहाँ पर जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशनल हैं या ब्रोकर हैं या जितने रिसर्चर हैं, सभी लोग बोल रहे हैं कि ये कंपनी में आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। देखो एक है तो सही है, दो है तो सही है, तीन है तो सही है, लेकिन सभी लोग बोल रहे हैं भाई। यहाँ पर देख लो कितने सारे एनालिस्ट यहाँ पर आपको बता रहे हैं। दूसरा जो स्टॉक है मैंगलोर रिफाइनरी पेट्रोकेमिकल, ये कंपनी है मैंगलोर रिफाइनरी पेट्रोकेमिकल लिमिटेड, जो लगभग फिफ्टी वन रुपीज़ के आसपास देखने को मिल रहा है टुडे। और लगभग मैं आपको बोलूँ पिछले एक महीने से स्टॉक नॉर्मल था, पिछले छः महीने से भाग रहा था एयरटेल डेट में, लेकिन पिछले पाँच सालों में इस कंपनी ने काफ़ी बड़ा नुकसान दिया है। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो एक दो तीन महीने में जो आपको गेन देखने को मिलता है ना, ये टेम्प्रेरी गेन होते हैं और हम टेम्प्रेरी पे भरोसा नहीं रख सकते, नहीं रख सकते। क्यों? क्योंकि बाज़ार में हमें परमानेंट चाहिए। जो कंपनी खुद ही पाँच साल से गिर रही है, अगर दो तीन महीने में वो ऊपर चली जाती है तो कौन सा बड़ा काम, बड़ा काम कर दिया भाई उसने, कोई बड़ा काम किया क्या? नहीं किया। और ये स्टॉक्स में भी आपको बताया जा रहा है कि यहाँ पर भी आपको गिरावट देखने को मिल सकता है यहाँ पर। तो यहाँ पर इकोनॉमिक टाइम में जाइएगा तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा। हम्म, देख सकते हैं मैंगलोर रिफाइनरी पेट्रोकेमिकल में आपको बताया जा रहा, सेल करने के लिए, बेचने के लिए बताया जा रहा है। देख लो दोनों साथ में ही है और लगभग इसका फोर्टी थ्री रुपीज़ का टारगेट दिया जा रहा है, जो कि अभी फिफ्टी वन रुपीज़ से ऊपर ही चल रहा। यहाँ पर देखो भेल का जो बताया गया है, देखो यहाँ पर भी सेल करने के लिए बताया गया with the target of forty के आसपास। तो ये दोनों स्टॉक में यहाँ पर गिरावट देने के लिए बताया जा रहा है। और इसका तो जो रीज़न है भाई, इसका क्वार्टर रिजल्ट बिल्कुल सही नहीं है, कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा, नहीं पहले कर पा रहा। और भाई जो प्राइवेट कंपनी है वो काफ़ी ज़्यादा बीट कर दे रही है ऐसी कंपनी को, का, काफ़ी ज़्यादा इससे प्रॉफिट निकाल के दिखा रही है और इस वजह से इस कंपनी को नुकसान हो रहा। तो ये दो चीज़ें आपको बताया जा रहे हैं। तो मैं आपको बोलूँगा एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन रखना ज़्यादा बेटर होगा, नहीं तो भाई Adani पोर्ट जैसे अगर झटके लग गई है दो कंपनी में तब तो फिर बल्ले बल्ले हो जाएगी भाई। जिस तरीके से आज के रेट में यहाँ पर दस परसेंट की गिरावट देखने को मिला, भेल में आपको जिस तरीके से ग्यारह बारह परसेंट का गिरावट देखने को मिला। और देखो निफ्टी हाई पे है, सही है, ये तो मानते हो ना कि निफ्टी हाई पे है, तो मैं आपको बोलूँगा अगर निफ्टी हाई पे है तो अच्छे स्टॉक पे ही ध्यान दिया करो। आप जब निफ्टी ऑलरेडी गिर चुका होता है ना, तो आप किसी भी स्टॉक को उठा लो, बाजार भागेगा तो वो भी भागेगा। याद रखो, मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ, अगर निफ्टी बहुत ज़्यादा गिरावट में देखने को मिला तो आप कैसे भी स्टॉक खरीदो, कोई दिक्कत की बात नहीं, निफ्टी भागेगा तो सभी भागेंगे। लेकिन ऑलरेडी निफ्टी हाई पे चल रहा है, अगर निफ्टी थोड़ा भी इशारा दे दिया, अगर किसी तरीके से करेक्शन हो गया या फिर इस मंथ के एक्सपायरी आ गया, तो जो आपने छोटे मोटे स्टॉक खरीद रखे हैं जो कि चारों तरफ से सही नहीं है, तो भाई वो आपको ज़्यादा नुकसान दे देंगे। हालांकि नुकसान की बात तो अलग है, लंबे समय के लिए भी फंसा सकते हैं आपको। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, मेरा एक और न्यू यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है हाई क्वालिटी स्टॉक। यहाँ पर भी बहुत सारे आपको वीडियो बना के बताए जा रहे हैं, इन्फॉर्मेशन, एजुकेशनल वीडियो, सारे वीडियो आपको बताए जा रहे हैं। टाटा ग्रुप के भी कुछ अच्छे अच्छे वाले स्टॉक है भाई, संजीव भसीन का भी जो बहुत ज़्यादा फेमस स्टॉक है वो आपको बताया जा रहा है। तो मैं आपको बोलूँगा, और डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है, वहाँ जहाँ वहाँ से जाके आप देख सकते हो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर छोटे छोटे इन्फॉर्मेशन दिए जाते हैं जो आपसे मिस नहीं होना चाहिए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो एलिस ब्लू में अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो। देखो मेरे हिसाब से आपको डीमेट अकाउंट वहाँ ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सेफ्टी देखने को मिले और अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिले। कहीं पर भी आप डीमेट अकाउंट ओपन करो, खरीदने में आपको बीस बीस रुपये लगता है और आपको सेल करने में भी ट्वेंटी रुपीज़ लगता है। लेकिन यहाँ पर आप बाय करो या सेल करो केवल फिफ्टीन रुपीज़ लगता है, मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट आप अपना सेव करते हो पर ऑर्डर, मतलब महीने में पाँच से दस हज़ार रुपये आप सेव कर लोगे। सोचो कोई टेंशन वाली बात है क्या? कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ऑल्गो ट्रेडिंग का यहाँ पर आपको बेनिफिट देखने को मिलता है, मतलब एक रोबोटिक टाइप का होता है, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी की तरफ होता है। आप मान लीजिए बिजी हैं या भूल गए या कोई काम कर रहे हैं, क्लास में हैं या आप ड्यूटी में हैं, काम कर रहे हैं, भाई आप आ, हो सकता है आप ड्यूटी में हो या जॉब में हो, आपको टाइम नहीं मिला तो आपने नहीं देखा, तो आपका हो सकता है लॉस हो जाता होगा। तो ये ऑटोमेटिक प्रॉफिट करके आपके अकाउंट में दे देगा। आपको ये भी टेंशन नहीं लेना, यहाँ खरीदना, यहाँ खरीदना, यहाँ बेचना, वहाँ बेचना, कहाँ खरीदूँ कहाँ बेचूँ, कोई टेंशन नहीं लेना, ऑटोमेटिक प्रॉफिट करके आपके अकाउंट में डाल देगा। यहाँ पर देख सकते हैं इक्विटी डेरिवेटिव दोनों में काम कर सकते हैं, आपके खुद के लैंग्वेज में आपको सपोर्ट दिया जाएगा पूरे इंडिया में। और यहाँ पर एजुकेशनल वेबिनार वगैरह भी आपको बताया जाता है भाई। अगर कोई अगर आपको कोई प्रॉब्लम है या कहीं पर आप मान लेते हैं कि भाई आपको स्टॉक मार्केट में समझ में नहीं आता कैसे, मान लीजिए कि चार्ट को स्टडी करते हैं, कंपनी को देखते हैं कौन सी अच्छी कंपनी है, आज के लिए कौन सी कंपनी सही है, तो ये सारा जो है आपको वेबिनार कर करके बताया जाता है। देखो एजुकेशन चाहिए कि नहीं चाहिए, तो फ्री में यहाँ पर आपको सारी बेनिफिट दिया जाता है। डीमेट अकाउंट भी फ्री में होता, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बहुत आराम से।